नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे चंद्रगुप्त मौर्य की जीवनी के बारे में, यानी कि इनके जीवन परिचय को हम लोग देखेंगे, बचपन से लेकर इनकी अंतिम यात्रा तक सभी कुछ हम लोग जानने को इसमें मिलेगा। याद रखिए इनके जो गुरु थे चाणक्य साहब, उनके बारे में हम लोगों ने पीछे बात कर चुके हैं बहुत ही विस्तार से। और भी याद रखिए आपके प्रधानमंत्रियों की कड़ी पूरी खत्म कर चुके हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू से लगाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक। आपके सभी राष्ट्रपतियों को भी देख चुके हैं, आपके जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से लेकर अभी जो आपके कोविंद साहब हैं, इन सभी के बारे में, और जो भी जो भी व्यक्ति चर्चा में रहते हैं उनके बारे में भी हम लोग बात करते रहते हैं। और अब हम लोगों ने ये आपकी एक श्रृंखला शुरू की है कि प्राचीन काल से हम लोग बात करेंगे, आपके जो भी राजा हुए हैं, महान व्यक्ति हुए हैं, एक तरह से जो भी आंदोलनकारी हैं, उन सभी के बारे में हम लोग क्रम से जानेंगे। तो आपका चाणक्य साहब के बारे में जान चुके हैं, अब इनके बाद हम लोग अशोक के बारे में देखेंगे। मौर्य वंश का महान शासक था अशोक, उसके बारे में भी जानेंगे, उनके बाद हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे। तो आप जानते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य को एक निचले तबके से उठाकर इतने बड़े सिंहासन पर बैठाने में आपके चाणक्य यानी कि गुरु चाणक्य का इनके बहुत ही योगदान रहा है। चंद्रगुप्त मौर्य प्राचीन भारत में मौर्य साम्राज्य के संस्थापक थे। उन्हें देश के छोटे खंडित राज्यों को एक साथ लाने और उन्हें एक बड़े साम्राज्य में मिलाने का श्रेय भी दिया जाता है। आपको पता होगा कि जब हमारे देश में सिकंदर का आगमन होता है, उस समय हमारे देश की एकता अखंडता के बारे में मालूम चल जाता है कि हमारे देश में कितनी एकता है। आपके जो भी राजा महाराजा हुआ करते थे अलग-अलग थे, इसलिए इन्हें हरा पाना बहुत आसान था, इन्हें हराना। तो ये इसी का फायदा उठाया किसने, चंद्रगुप्त मौर्य ने, कि सभी को पराजित करके एक महान मतलब मौर्य साम्राज्य स्थापित किया। उनके शासनकाल के दौरान अगर हम लोग मौर्य साम्राज्य की बात करें तो पूर्व में आप लोग बंगाल से और असम से लेकर पश्चिम में अफगानिस्तान और बलूचिस्तान से बलूचिस्तान तक, और फिर आप उत्तर में कश्मीर और नेपाल तक, और दक्षिण में अपन देखेंगे तो दक्खन के पठार तक फैला हुआ था। यानी कि इनका इतना बड़ा साम्राज्य था कि आप देख सकते हैं कि बंगाल और असम से लेकर अफगानिस्तान और बलूचिस्तान तक, उत्तर में आप कश्मीर और नेपाल तक, और दक्खन मतलब दक्षिण में आप दक्खन के पठार तक देख सकते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य अपने गुरु चाणक्य के साथ नंद साम्राज्य को समाप्त करके मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। आप जानते हैं कि जो घनानंद था उसे पराजित करके ही चंद्रगुप्त मौर्य ने ये सभी साम्राज्य इतना बड़ा स्थापित किया था। लगभग इन्होंने 23 वर्षों तक सफल शासन किया। बाद में मालूम है कि आपको चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनी अंतिम मतलब समय में सभी सांसारिक सुखों को छोड़कर एक जैन साधु बनकर संलेखना विधि द्वारा अपने प्राण त्यागे। संलेखना विधि का मतलब ये होता है कि भूखे प्यास रहकर अपना जीवन त्यागना। देखिए उस समय कैमरा इस तरह की कोई सुविधा तो थी नहीं कि उनकी पिक्चर्स रखी जा सके, तो ये आपके चित्रकारों ने बनाई हुई है चंद्रगुप्त मौर्य की, और उनकी एक मतलब समझ सकते हैं आप लोग की कहानी का रूप देकर आप समझते हैं किसी के बारे में, अगर आप पराक्रम उसमें बलशाली हो तो आप उसी के हिसाब से उसकी पिक्चर्स बना देते हैं। तो ये पिक्चर्स आपको कई बार देखने को मिलेगी, चंद्रगुप्त मौर्य की यही पिक्चर्स बताई जाती है। अब हम अगर हम लोग इनके प्रारंभिक जीवन की बात करें तो चंद्रगुप्त मौर्य का आपका जन्म होता है 340 ईसा पूर्व में। कहाँ होता है? पाटलिपुत्र में, जो आपका बिहार है आपका इसी में स्थित है। और कई बार मैं बता भी तो चुका हूँ कि ये ईसा पूर्व का मतलब ये होता है कि ये लाइन है, ठीक है, यहाँ ईसा का जन्म होता है। तो ईसा के जन्म के पूर्व अगर आप जाएंगे तो ईसा पूर्व कहलाएगा, इसे बीसी से आप लोग प्रदर्शित करते हैं। और एडी मतलब या एसी, ईसी, एडी या फिर ईसवी, इसे आप लोग ईसा मसीहा के जन्म के बाद की तिथियों को एडी या फिर ईसवी कहते हैं, ठीक है, याद रखिए। तो उनका चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म कब होता है? 340 ईसा पूर्व में। उनकी पृष्ठभूमि हालांकि अनिश्चित है, क्योंकि आप जानते हैं कि इनके बारे में कुछ ज़्यादा कुछ तथ्य भी नहीं है। कुछ दावे उन्हें नंद के वंश से मानते हैं। उनकी माता का नाम की बात करें तो मूरा और पिता का नाम नंदा बताते हैं, जबकि अन्य मानते हैं कि वह मयूर टॉमर्स के मौर्य जनजाति के थे। चंद्रगुप्त मौर्य के परिवार की कहीं भी बहुत बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं देखने को मिलती है। कहा जाता है कि वे राजा नंदा और उनकी पत्नी मूरा के बेटे थे। कुछ लोग मानते हैं कि वे मौर्य शासक के परिवार के थे जो क्षत्रिय थे। कहते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य के दादा यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य के पिताजी के पिताजी की दो पत्नियां हुआ करती थीं। इनमें से एक पत्नी के नौ बेटे थे जिन्हें उन्होंने नव नवनादास कहते थे, और दूसरी जो उनकी पत्नी थी उनके चंद्रगुप्त मौर्य के पिता उनके बेटे थे जिन्हें नंदा कहते थे। नवनादास अपने सौतेले भाई किससे जलते थे? कौन? नवनादास। तो जिसके चलते वे नंदा को मारने की कोशिश करते थे, और नंदा के चंद्रगुप्त मौर्य मिलाकर सौ पुत्र थे। क्या? नंदा के इनका जो पिताजी थे उनके सौ पुत्र थे। चंद्रगुप्त मौर्य के कितने? सौ भाई यानी कि निन्यानवे भाई थे, जिन्हें नवनादास मार डालते हैं। बस एक ही बचते हैं इनमें चंद्रगुप्त मौर्य। यानी कि इनके जो सौतेले भाई होते हैं वो इन सभी को मार डालते हैं, इनके भाइयों को, बस अकेले चंद्रगुप्त मौर्य बचते हैं।
मगध के साम्राज्य में रहने लगते हैं। यहीं पर उनकी मुलाकात चाणक्य यानी कि इनके गुरु से होती है। इसके बाद से उनका जीवन बदल गया। चाणक्य ने उनके गुणों को पहचाना और तक्षशिला विद्यालय ले गए, जहां वे पढ़ाया करते थे। चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को अपने अनुसार सारी शिक्षा दी, उन्हें ज्ञानी, बुद्धिमानी, समझदार महापुरुष बनाया, उन्हें एक शासक के सारे गुण भी सिखाए। क्योंकि आप जानते हैं कि चाणक्य राजनीतिज्ञ में महानता हासिल किए हुए थे, चाहे फिर आप अर्थशास्त्र में ले लीजिए, फिर चाहे आप लोग देख लीजिए उनकी विद्वानता में, हर क्षेत्र में वो अपनी मतलब ख्याति प्राप्त किए हुए थे। उस समय आप जानते हैं, जिस समय आपने इस समय आप देख रहे होंगे कि हमारे यहाँ के देश के जो भी नेता हैं कितने भ्रष्टाचारी होते जा रहे हैं। तो इसी तरह उस समय घनानंद को भी देखा जा रहा था कि वो भी एक तरह का मतलब जनता की सेवा ना करके भोग विलास में डूबा रहता था। तो इसी को हटाने के लिए और एक अच्छे राजा को लाने के लिए सभी चाल चाणक्य के द्वारा चली जा रही थी। तो उन्हें भी जरूरत थी चंद्रगुप्त मौर्य जैसे लड़के की, इसीलिए उनने इसे चुना। चंद्रगुप्त मौर्य की पहली पत्नी की बात अगर हम करें तो दुर्धरा थी, जिनसे उन्हें बिंदुसार नाम का बेटा हुआ, जो आगे शासक बनता है इनके बाद। इसके अलावा जो इनकी दूसरी पत्नी थी उनका नाम था हेलना, और जिनसे उन्हें जस्टिन नाम के पुत्र हुआ। कहते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य के दुश्मन से रक्षा करने के लिए आचार्य चाणक्य उन्हें रोज खाना में थोड़ा थोड़ा जहर मिलाकर देते थे, जिनसे उनके शरीर में प्रतिरोधक क्षमता आ जाए और उनसे शत्रु उन्हें किसी तरह का जहर ना दे पाए। यह खाना चंद्रगुप्त अपनी पत्नी के साथ दुर्धरा के साथ बांटते हैं, लेकिन एक दिन उनके शत्रु ने वह जहर ज़्यादा मात्रा में उनके खाने में मिला दिया। उस समय उनकी पत्नी गर्भवती थी। दुर्धरा इसे सहन नहीं कर पाती हैं और मर जाती हैं, लेकिन चाणक्य समय पर पहुंचकर उनके बेटे को बचा लेते हैं, बिंदुसार को। और आज भी उनके बेटे अशोका के लिए याद किया जाता है, जो एक महान राजा था। बिंदुसार की बात की जा रही है। बिंदुसार का बेटा अशोक था ना, अपने को मालूम होगा। एक आपने देखा होगा बचपन में आपको पोलियो का टीकाकरण लगाया जाता है। किस लिए लगाया जाता है? इसलिए लगाया जाता है क्योंकि आपको पोलियो का टीका लगाने से आगे आने वाले दिनों में अगर कभी पोलियो वायरस आप पर अटैक करता है तो वो आपकी सुरक्षा कर लेगा टीका, समझ रहे हैं? तो यही काम रहता था कि थोड़ा थोड़ा विष इसलिए दिया जाता था, अगर कोई चंद्रगुप्त मौर्य को विष देता है तो वो उस पर प्रभाव ना कर पाए उनके शरीर पर। लेकिन क्या हुआ, कहा जाता है कि धोखे से, मतलब इन्हें पता नहीं था चंद्रगुप्त मौर्य को, तो इनकी पत्नी जो दुर्धरा थी वो इसको जहर को खा लेते हैं। और जब एक समझिए आप लोग कि उस समय चाणक्य का कितना मतलब दिमाग होगा कि मरने के बाद मतलब बेटे को जिंदा बचा लेते हैं, मतलब एक डॉक्टर का भी काम यही करते थे।
तो इनके जीवन की शुरुआत यहाँ है। अगर हम लोग इनके मौर्य साम्राज्य की स्थापना की बात करें तो मौर्य साम्राज्य खड़े होने का पूरा श्रेय चाणक्य को ही दिया जाता है। किसे? इनके गुरु जो चाणक्य थे उन्हीं को दिया जाता है। चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य से वादा किया था कि वे उसे इस, उसका हक दिलाकर रहेंगे, उसे नवदास की राजगद्दी पर बैठाएंगे। चाणक्य जब तक्षशिला में टीचर थे तब अलेक्जेंडर भारत में हमला करने की तैयारी में था, यानी कि अलेक्जेंडर वही है सिकंदर। इसके बारे में भी हम लोगों ने बहुत विस्तार से पढ़ा हुआ था आपका, देख लीजिए। तब तक्षशिला के राजा व गंधारा दोनों ने अलेक्जेंडर के सामने घुटने टेक दिए। और आप सोचिए कि अगर कुछ दिन और जिंदा रहता तो हो सकता था कि पूरे भारत को भी ये विजयी कर लेते, क्योंकि इनके सामने कोई भी राजा नहीं टिक पाया, इतने शक्तिशाली थे। चाणक्य ने देश के अलग-अलग राजाओं से मदद भी मांगी। किसने? चाणक्य ने। पंजाब के राजा परवर्तीश्वर ने अलेक्जेंडर को युद्ध के लिए ललकारा, परंतु पंजाब के राजा को हार का सामना करना पड़ा। जिसके बाद चाणक्य ने घनानंद नंद नंदा साम्राज्य के शासक से मदद मांगी। जो नंद वंश का साम्राज्य का शासक था घनानंद, इससे भी आपने देखा होगा कि ये आप मूवी भी बनी हुई है इस पर, चाणक्य पर, तो उसमें आप देखते हैं कि घनानंद से मदद मांगने के लिए जाता है। घनानंद ने बेइज्जत करता है और दरबार से निकाल देता है। फिर उसके बाद प्रतिज्ञा देखी होगी आपने कि चाणक्य किस तरह से प्रतिज्ञा लेते हैं, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। किसने? घनानंद ने। इस घटना के बाद चाणक्य ने तय किया कि वे अपना नया साम्राज्य खड़ा करेंगे जो अंग्रेज हमलावरों से देश की रक्षा करेगा, यानी कि यूरोपीय जो आपके शासक हुआ करते थे उनसे रक्षा करेगा। साम्राज्य उनके अनुसार नीति से चले, जिसके लिए उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को चुना। चाणक्य मौर्य साम्राज्य के प्रधानमंत्री कहे जाते थे। और आपने देखा है कि काफ़ी टाइम तक भी आपने बिंदुसार के समय भी देखा है, अधिकतर शक्तियाँ आपकी चाणक्य के हाथ में ही हुआ करती थी, एक प्रधानमंत्री हुआ करते थे उस समय। अगर हम लोग चंद्रगुप्त मौर्य की जीत की बात करें तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अलेक्जेंडर यानी कि सिकंदर को चाणक्य चाणक्य नीति के अनुसार चलकर ही हराया था। इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य एक ताकतवर शासक के रूप में सामने आ गए थे। उन्होंने उसके बाद अपने सबसे बड़े दुश्मन नंदा पर आक्रमण करने का निश्चय भी किया। उन्होंने हिमालय के राजा पर्वतका के साथ मिलकर घना नंदा पर आक्रमण किया और 321 क्या 321 बीसी में यानी कि 321 ईसा पूर्व में कुसुमपुर में ये लड़ाई हुई, जो कई दिनों तक हमें देखने को चली। अंत में विजय हुआ, चंद्रगुप्त मौर्य विजयी होता है और उत्तर का ये सबसे मजबूत मौर्य साम्राज्य बन गया। देखिए, कई जगह आपका मिलता है कि अलेक्जेंडर यानी कि सिकंदर से इनका युद्ध हुआ, लेकिन कई जगह इनका युद्ध नहीं देखने को मिलता है, क्योंकि आप देखते हैं कि उससे पहले ही सिकंदर वापस लौट जाता है बिना युद्ध लड़े। उसकी सेना जो होती है वो आगे बढ़ने से मना कर देती है।
इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य ने उत्तर से दक्षिण की ओर अपना रुख किया और बंगाल की खाड़ी से अरब सागर तक राज फैलाने में लगे रहे। विंध्य को डेक्कन से जोड़ने का सपना चंद्रगुप्त मौर्य ने सच कर दिखाया। दक्षिण का अधिकतर भाग जो था ये मौर्य साम्राज्य के अंतर्गत आ गया। एक यानी कि अभी तक मतलब समझ सकते हैं कि सबसे बड़ा विस्तार प्राचीन भारत में इन्हीं के पास अभी तक देखने को मिल रहा है। आगे और भी शासक हुए, उनके शासन में और भी देखने को मिला, लेकिन अभी तक की बात कर रहा हूँ 300 ईसा पूर्व तक की। फिर आपका 305 बीसी में चंद्रगुप्त मौर्य ने पूर्वी एशिया पर्सिया में अपना साम्राज्य फैला चाह फैलाना चाहा। उस समय वहाँ सेलू सेलूस सेलूकस निकेटर का राज्य था, जो आपका सेलूसिड एम्पायर का संस्थापक था। अलेक्जेंडर का जनरल भी रह चुका था ये आपका सेल्यूकस निकेटर, ये आपका सिकंदर का जनरल भी रह चुका था। पूर्व एशिया का बहुत सा भाग चंद्रगुप्त मौर्य जीत चुके थे। वे शांति से इस युद्ध का अंत करना चाहते थे। अंत में उन्होंने वहां के राजा से समझौता कर लिया और चंद्रगुप्त मौर्य के हाथों में सारा साम्राज्य आ गया। इसी के साथ निकेटर ने अपनी बेटी की शादी भी चंद्रगुप्त मौर्य से कर दी। इसके बदले में उसे 500 हाथी भी विशाल सेना मिली। किसे? सेल्यूकस निकेटर को चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा दी गई, जिसे वे आगे अपने युद्ध के उपयोग में करते थे। चंद्रगुप्त मौर्य ने चारों तरफ मौर्य साम्राज्य खड़ा कर दिया था। बस कलिंगा यानी कि अब उड़ीसा और तमिल साम्राज्य का हिस्सा नहीं था इसके समय चंद्रगुप्त मौर्य के। इन हिस्सों के को बाद में उनके पोते अशोका ने अपने साम्राज्य में जोड़ लिया था। यानी कि कलिंग और तमिल के क्षेत्र को चंद्रगुप्त मौर्य ने नहीं जीत पाया था। इसे मौर्य साम्राज्य का हिस्सा बनाते हैं अशोक, यानी कि उनके पोते। अगर हम लोग चंद्रगुप्त मौर्य के अंतिम दिनों की बात करें तो इनका जैन धर्म की तरफ झुकाव होता है। चंद्रगुप्त मौर्य जब पचास साल के थे तब उनका झुकाव जैन धर्म की तरफ हुआ। उनके गुरु भी जैन धर्म के ही थे, जिनका नाम भद्रबाहु था। दो सौ अंठानवे बीसी में उन्होंने अपना साम्राज्य बेटे बिंदुसार को देकर कर्नाटक चले गए। उन्होंने जहां उन्होंने पाँच हफ्तों तक बिना खाए पिए ध्यान किया, जिसे संथारा कहते हैं। ये तब तक करते रहे जब तक कि आप मर ना जाएं। यही चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने प्राण त्याग दिए। इसमें क्या होता है कि आप भूखे प्यासे तब तक रहते हैं जब तक कि आपका शरीर पूरी तरह से मतलब आपकी आत्मा खत्म ना हो जाए, यानी कि आप मर ना जाएं।
और जैन धर्म में ये आपको कई बार देखने को मिलता है। अभी भी आप सुनते रहते हैं कि उस, उन गुरु ने, जैन गुरु ने इस तरह की विधि अपनाई हुई है। चंद्रगुप्त मौर्य के जाने के बाद उनके बेटे ने साम्राज्य आगे बढ़ाया, जिनका जिनका साथ चाणक्य ने दिया। चंद्रगुप्त मौर्य व चाणक्य ने मिलकर अपनी सूझबूझ से इतना बड़ा एम्पायर यानी कि साम्राज्य खड़ा किया था। वे कई बार हारे भी थे, लेकिन वे अपनी हार से भी कुछ सीखकर आगे बढ़ते थे। चाणक्य कूटनीति के चलते ही चंद्रगुप्त मौर्य ने इतना बड़ा एम्पायर खड़ा किया, जिससे आगे जाकर उनके पोते अशोका ने एक नए मुकाम पर भी पहुंचाया था। चंद्रगुप्त मौर्य जैसे महान शासक योद्धा से आज के नौजवान बहुत सी बातें भी सीख सकते हैं। इन पर बहुत सी पुस्तकें भी लिखी गई हैं। साथ ही चंद्रगुप्त मौर्य टीवी सीरीज भी आई, जो बहुत पसंद भी की गई है। याद रखिए इनमें मतलब आप सोचिए कि मौर्य साम्राज्य में तीन ही शासक महान हुए, पहला चंद्रगुप्त मौर्य, फिर आप देखें कि बिंदुसार का इतना नाम कम ही नाम है, लेकिन अशोक का इनमें नाम है और अशोक के बारे में भी हमें जानना चाहिए, तो उनके बारे में भी हम लोग आगे बात करेंगे। ये कहानी एक शॉर्ट कहानी थी किसकी, चंद्रगुप्त मौर्य की, ठीक है। बाकी इतिहास आप जब भी पढ़ते हैं तो उसमें विस्तार से पढ़ाया भी जाता है। चलिए तो हम लोग अशोक के बारे में जानेंगे आगे।